चालाक लोमड़ी और मूर्ख शेर। कहीं दूर किसी घने जंगल में सभी जानवर मिलजुल कर रहते थे। वहाँ का राजा शेर अब बूढ़ा हो गया था और इतना कमज़ोर हो गया था कि दौड़कर शिकार नहीं कर पाता था। अगर ऐसा ही चलता रहा तो भूख के कारण एक दिन मेरी मृत्यु निश्चित है। हे भगवान, मैं इतना बूढ़ा और कमज़ोर हो गया हूँ कि दौड़कर शिकार को पकड़ नहीं पाता हूँ। यह सोचकर फिर से शिकार की तलाश करने लगता है। चलते चलते वो काफ़ी दूर तक निकल आता है। तभी उसकी नज़र एक गुफा पर पड़ती है। अवश्य ही यह किसी जानवर की गुफा है। यहाँ मुझे मेरा शिकार मिल सकता है। और अंदर जाता है, पर देखता है कि गुफा बिल्कुल खाली है। लगता है जिसकी यह गुफा है वो शिकार करने के लिए गया हुआ है। मैं यहाँ छुप कर बैठ जाता हूँ और जैसे ही वह जानवर अपनी गुफा में वापस आएगा, तभी उस पर आक्रमण कर उसको अपना भोजन बना लूँगा। और मन ही मन खुश होते हुए गुफा में छिपकर जानवर के आने का इंतज़ार करता है। उसको इंतज़ार करते करते काफ़ी समय हो जाता है, लेकिन कोई जानवर नहीं आता। दरअसल वो गुफा एक चालाक लोमड़ी की थी। वो शाम को वापस अपनी गुफा के लिए आ रही थी।
आज तो भरपेट भोजन हो गया। अब वापस गुफा में जाकर घोड़े बेच कर सोऊँगी।
लेकिन जैसे ही वह गुफा के पास पहुँचती है, तभी शेर के पंजों के निशान देखकर उसके होश उड़ जाते हैं।
हे प्रभु, यह तो शेर के पंजों के निशान हैं, जो गुफा के अंदर जा रहे हैं, लेकिन वापस आने के पंजों के निशान नहीं है। इसका मतलब शेर अंदर ही है। अगर मैं ऐसे ही अंदर चली गई तो शेर मुझे मारकर खा जाएगा। अब क्या करूँ?
तभी उसके तेज दिमाग में एक उपाय आता है और वो तुरंत ज़ोर ज़ोर से बोलना शुरू कर देती है।
गुफा बहन, ओ गुफा बहन, कैसी हो तुम?
लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आता।
क्या बात है गुफा बहन, मुझे जवाब क्यों नहीं दे रही हो? रोज तो मेरे आने का बेसब्री से इंतज़ार करती हो। मुझे माफ़ कर दो, मेरी मौसी बहुत बीमार है, अतः मैं उनसे मिलने के लिए दूसरे जंगल में गई थी। अब मैं तुम्हें कभी भी इतने दिनों के लिए छोड़कर नहीं जाऊँगी। अब मान भी जाओ, नहीं तो मैं दूसरे जंगल में रहने के लिए चली जाऊँगी।
अब शेर को विश्वास हो जाता है कि ज़रूर यह गुफा बोलने वाली है और लोमड़ी के अंदर बुलाने के लिए आवाज़ बदलकर बोलता है, नहीं नहीं बहन, मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ, पर वादा करो अब इतने दिनों के लिए मुझे कभी भी अकेला छोड़कर नहीं जाओगी। अब जल्दी अंदर आ जाओ, बाकी बातें हम अंदर बैठकर करेंगे।
अरे मूर्ख शेर, मैं जानती हूँ कि तुम अंदर हो, इसलिए गुफा से बातें करने का नाटक कर रही थी। तुम बूढ़े होने के साथ साथ मूर्ख भी हो और यह नहीं जानते हो कि भला गुफा जैसी निर्जीव वस्तु भी कभी बात करती है।
और यह कहकर भाग खड़ी होती है और किसी दूसरी गुफा की तलाश करने लगती है। शेर बेचारा अपनी मूर्खता पर पछताता है और खाली हाथ अपने घर की ओर चल देता है। मॉरल, मुसीबत में कभी ना घबराएँ और सदा अक्ल का इस्तेमाल करें। Thanks for your love and support. Please like, share and subscribe our channel.